Hello guys, welcome to university update. यहाँ मिलेगी आपको ड्यू के हर कोने कोने की अपडेट। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हर अपडेट आपको टाइमली मिल सके। गाइस, जैसा कि थंबनेल में आप देख सकते हो, CSAS PG के एडमिशन्स जिन बच्चों ने अप्लाई किए थे डीयू के अंदर, उनके पोर्टल पे गाइस एक नया चेंज आ चुका है जो कि आपको देखना बहुत ज़रूरी है। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया होगा तो ये नोटिफिकेशन ज़रूर मिलेगी आपको। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो आपको नहीं मिल पाएगी नोटिफिकेशन, आप मिस आउट कर जाओगे। तो गाइस सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो क्या है वो नोटिफिकेशन गाइज? आप प्रेफरेंस शीट को रीऑर्डर करने का ऑप्शन मिला है, लेकिन ये कुछ लिमिटेड टाइम के लिए ही है और इसके बाद ये बंद हो जाएगा, ठीक है। और आपको अपने CUET PG के नंबर को वेरीफाई करने का ऑप्शन मिला है। तो कैसे आप रीऑर्डर करोगे? और एक स्टैंडर्ड प्रेफरेंस शीट मैं बना के लेके आया हूँ जिसको देख के आपको सिर्फ रीऑर्डर भरना है। और अगर आपने पहले कभी कोई गलती कर दी हो या मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो इस प्रेफरेंस शीट को देख के आपको अपनी नॉर्मल वाली जो आपके C C C S P G वाली पोर्टल की प्रेफरेंस शीट को अपडेट कर देना है, सिंपल, और कुछ नहीं गाइस। तो क्या है वो सारी चीज़ों की बात करेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आज आप इतने प्रॉब्लम में हो ना, सोचो उन बच्चों का जिनके पास मेरी वीडियो नहीं जा पाती और वो किसी एक्स वाई जेड यूट्यूबर की वीडियो देख लेते हैं और फिर भाई उनका एडमिशन नहीं हो पाता ड्यू में, प्रेफरेंस शीट गलत कर देते हैं और फिर फंस जाते हैं। तो गाइस उन बच्चों के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करना ताकि मेरी आवाज़ हर घर तक पहुँच सके, हर बच्चे को पता चले कि आज भी यूट्यूबर है जो बच्चों की जेनुअनली और फ्री में हेल्प करता है। तो सबसे पहले मैं आपको ड्यू की वेबसाइट पर ले चलना चाहता हूँ। ये ड्यू की वेबसाइट है, देख सकते हो यहाँ पे। अभी फ़िलहाल पीजी पोर्टल में एक बार चेक कर लेते हैं। देखो पीजी पोर्टल में यहाँ पे अभी तक कोई अपडेट नहीं आई है, लेकिन सीएसएस में भी चेक कर लेते हैं आपकी तसल्ली के लिए। यहाँ पे कुछ भी नहीं आया, ये करेक्शन वाला लास्ट वाला चल रहा है तो अभी तक कुछ नहीं आया। लेकिन ये कहाँ से ये चीज़ मुझे पता चली, ये गाइज आपको देखो यहाँ से पता चलेगा। ये एक ईमेल आपने जो रजिस्टर किया था ना CUET PG का और CSAS PG का, वहाँ पे आपको एक मेल आएगी जिसमें आपको वेरीफाई अपना CUET score करना है। जिन बच्चों के CUET score में कुछ चेंजेस आए थे उन्होंने के लिए ऑप्शन मिला है ये, और अपना प्रेफरेंसेस सेव करके रीऑर्डर करना है। ऐसे आपको ये चीज़ें मेल आई होंगी बच्चों को, ठीक है। तो ऐसे आपको ये अरेंजमेंट करना है और ये सत्रह जून तक ही कर सकते हो आप गाइस। अब फर्दर बताता हूँ ये कैसे करना है। गाइस आपको सब्सक्राइब करोगे तभी तो पता चलेगा ना, ऐसे तो पता चलेगा नहीं। आप सोचते हो कि भाई नहीं सब्सक्राइब करूँगा, नोटिफिकेशन नहीं चेक करूँगा तो फंस जाओगे ना फिर। तो गाइस यहाँ से आपको करना क्या है, आपको कुछ नहीं करना, आपको रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। गाइस यहाँ देख सकते हो जैसे यहाँ रजिस्ट्रेशन लिंक है इधर साइड में, इधर पीजी पोस्ट ग्रेजुएशन की, इसकी रजिस्ट्रेशन लिंक पे क्लिक कर देना। जैसे ही आप इसकी रजिस्ट्रेशन लिंक पे क्लिक करोगे आपके सामने ये पोर्टल खुल जाएगा। यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक कर देना। लॉगिन पे जैसे ही क्लिक करोगे अपना एप्लीकेशन नंबर, पासवर्ड और ये सारी चीज़ें डाल के लॉगिन पे क्लिक कर देना। जैसे ही आप लॉगिन पे क्लिक करोगे आपके सामने कुछ ऐसा पोर्टल खुल के आ जाएगा। देख सकते हो ये पोर्टल आपके सामने खुल के आ जाएगा। आपके पोर्टल के साथ बगल में एक वेरिफिकेशन विंडो खुल चुकी होगी और नीचे री ऑर्डर प्रेफरेंसेस का एक ऑप्शन खुल चुका होगा गाइज, और अप्लाई नाउ का भी ऑप्शन खुला हुआ है गाइज, ठीक है, ये ध्यान रखना। अब सबसे पहले आपको वेरीफाई विंडो करना है, वेरीफाई विंडो करना है। इसमें ध्यान से पढ़ लो क्या क्या लिखा हुआ है। You can verify your window and revise the preference sheet of order शाम पाँच बजे से, आज शाम पाँच बजे से लेकर सत्रह जून शाम पाँच बजे तक कर सकते हो। तो ये लिमिटेड टाइम के लिए मिला हुआ है। प्रेफरेंस शीट को रीऑर्डर कैसे करना है, ठीक है, रीऑर्डर बटन पे क्लिक करना है। इसके बाद मेरी प्रेफरेंस शीट जो मैं बना के लेके आया हूँ, ये वाली प्रेफरेंस शीट देख के रीऑर्डर करना है, ठीक है। अभी दिखाऊंगा ये वीडियो में, ध्यान से देखना, ठीक है। तो सबसे पहले वेरिफिकेशन कैसे करना है, वेरिफिकेशन पे क्लिक करने के लिए यहाँ पे क्लिक कर देना। जैसे ही इस पर क्लिक करोगे आपका यहाँ CUET score और सारी चीज़ें दिखा देगा। अगर वो सही ही है, ये अपडेट जो हुए हैं टोटल मार्क्स और ये सारी चीज़ें अब जो अपडेट हुई हैं, ये अगर सही है तो आप जाके आपको कुछ नहीं करना, आप बैक टू डैशबोर्ड पे क्लिक कर देना। अगर इसमें कोई गलती है तो ड्यू को इसका स्क्रीनशॉट लेके मेल करना और अपना CUET का स्कोर कार्ड मेल कर देना कि मेरे सर ये प्रॉब्लम है, इसमें मेरे को करेक्शन करवानी है, तो ये वो वो चीज़ वो करेक्ट करेंगे, ठीक है, क्योंकि ये उनके पोर्टल का बैक एंड है, तो यहाँ से वो करेक्शन करेंगे। अगर कोई दिक्कत नहीं है तो बैक बैक टू डैशबोर्ड पर क्लिक कर देना। फिर अपने पोर्टल पर आप वापस आ जाओगे। यहाँ पे देखो पोर्टल पे आप वापस आ गए, ठीक है। फिर यहाँ नीचे आओगे तो नीचे आप देख सकते हो रीऑर्डर प्रेफरेंसेस का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे रीऑर्डर पे जैसे ही क्लिक करोगे, ये ब्लू बटन पे, इस पे क्लिक करते ही आपके सामने ऐसे खुल जाएगा यहाँ पे। तो यहाँ पे देखो पॉलिटिकल साइंस का स्टूडेंट का खुल चुका है इसका। तो इसमें करना क्या है कि इसमें आपको सबसे पहले eligibility criteria आप चेंज कर सकते हो, प्रेफरेंसेस की रीऑर्डर चेंज कर सकते हो सारी प्रेफरेंसेस की, और ये सब करने के बाद यहाँ सेव प्रेफरेंस पे क्लिक कर देना। अभी अभी रुक जाओ, अभी अभी रुक जाओ गाइस। यहाँ पे सेव प्रेफरेंसेस करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे मैं एक डमी प्रेफरेंस शीट आपके लिए बना के लेके आया हूँ, जिसमें आपको इधर से प्रेफरेंस देखनी है, कौन से प्रेफरेंस नंबर पे आपको कौन सा कॉलेज रखना है, वो प्रेफरेंस शीट देख के आपको यहाँ पे फिलअप कर लेने हैं ये प्रेफरेंसेस, ठीक है। ध्यान से फिल करना और ताकि आपकी हेल्प हो जाए एक तरह से, ठीक है, आप गलती ना करो। तो देख सकते हो एम ए अरबिक की ये प्रेफरेंस शीट होगी, एम ए बंगाली की ये प्रेफरेंस शीट होगी, एम ए बुद्धिस्ट स्टडी जिनकी एक है उनको मैं स्किप कर दूंगा गाइस, ठीक है ना। एम ए फ्रेंच इनकी भी एक है, जर्मन, हिस्पैनिक, इन सब की। एम ए इंग्लिश की देख सकते हो प्रेफरेंस शीट, या ऐसे आप अरेंज करोगे यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। मिरांडा हाउस पहले पे, लेडी श्री राम, उसके बाद हिंदू, हंसराज, सेंट स्टीफन, फिर ऐसे आपको अरेंजमेंट करने हैं, ये ध्यान रखना, ठीक है। यहाँ पे उसके बाद आप यहाँ एम ए हिंदी की देख सकते हो, प्रेफरेंस शीट ऐसे होगी, आप देख सकते हो इसको कैसे अरेंज करना है, ठीक है। प्रेफरेंसेस वन टू थ्री करके मैंने दे रखे हैं नंबरिंग, इसको देख के ही आपको प्रेफरेंस अरेंज करनी है, ठीक है। और इसमें थर्टी फोर कॉलेजेस टोटल दिए हुए हैं। एम ए इटालियन स्टडीज़ में एक ही कॉलेज है, एम ए जापानीज़ में भी एक स्टडीज़ है, एक बिलिप्स और एमलिप्स में भी एक ही कॉलेज है, तो इसमें कोई प्रेफरेंस शीट नहीं बनती। लिंग्विस्टिक में भी एक ही है। पर्शियन में देखो तीन कॉलेजेस हैं, इनकी प्रेफरेंस शीट ऐसे होगी, आप देख सकते हो। एम ए पंजाबी में देख सकते हो, ऐसे प्रेफरेंस शीट आपको बनानी है। एम ए रशियन स्टडीज़ में देख सकते हो, एम ए संस्कृत में आप देख सकते हो, ऐसे प्रेफरेंस शीट आपको बनानी है, ध्यान रखना, ठीक। DELHI UNIVERSITY का कोई भी जानकारी लेने के लिए ये मेरा टेलीग्राम का सबसे बड़ा ग्रुप है, टेलीग्राम का ज्वाइन करिए इसे एंड इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में भी होगी। आपको क्या करना है, टेलीग्राम डाउनलोड करके टेलीग्राम के सर्च बार में लिखना है DELHI UNIVERSITY और मेरा ग्रुप सबसे टॉप पे आ जाएगा। आकर मेरे से वहाँ पे आप डाउट पूछ सकते हो कोई भी, ठीक है। और ऐसे प्रेफरेंस शीट आप बनाना, ऐसे अरेंजमेंट करना है, आप याद रखना ये चीज़ है, ऐसे अरेंजमेंट। एम ए तमिल में देख सकते हो, एम ए उर्दू में देख सकते हो, एम ए हिंदू स्टडीज़ में देख सकते हो, एम ए अफ्रीकन स्टडीज़ में एक ही है, ई स्टडीज़ में, इकोनॉमिक्स में भी एक ही है, ज्योग्राफी में भी एक ही है, एम ए हिस्ट्री में देख सकते हो, ऐसे प्रेफरेंस शीट आपको अरेंज करनी है, ध्यान रखना ऐसे ही अरेंज करना। और अगर आपको कोई कॉलेज पास हो आपके घर के तो आप चेंज कर सकते हो, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, आपके घर के पास जो कॉलेज है वो उस हिसाब से कर लेना, ठीक है। उसके बाद एम ए लाइफ लॉन्ग में एक ही कॉलेज है, एम ए फिलोसफी में देख सकते हो इतने सारे कॉलेजेस हैं, आपको जो अरेंज करना हो जिस इसमें प्रेफरेंस शीट के नंबर के हिसाब से आप अरेंज कर सकते हो, ठीक है। और एम ए पॉलिटिकल साइंस जैसे इस बच्चे का है, इसने ऐसे अरेंज किया है पॉलिटिकल साइंस में एक प्रेफरेंस वन और टू ऐसे अरेंज कर लेना पॉलिटिकल साइंस में, जैसे यहाँ पे मैंने दे रखा है, इसको देख के उधर अरेंज कर लेना, ठीक है। ऐसे प्रेफरेंसेस को अरेंज कर लेना, ठीक है। और एम ए साइकोलॉजी में आप देख सकते हो ऐसे प्रेफरेंसेस को अरेंज कर लेना। एम ए अप्लाइड साइकोलॉजी में ऐसे, ये मैं अपने से बना के लेके आया हूँ, अगर आपके घर के पास कोई नियर बाय कॉलेज हो उसको आप प्रेफरेंस वन पे डालना चाहते हो तो बिल्कुल डाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। एम ए सोशोलॉजी में देख सकते हो ऐसे प्रेफरेंस, एम ए जर्नलिज्म में देख सकते हो, एम ए चाइनीज़ में देख सकते हो, एम ए कोरियन में आप कोई एक ही कॉलेज, एंथ्रोपोलॉजी में एक ही कॉलेज है, फॉरेंसिक में बॉटनी की देख सकते हो प्रेफरेंस शीट आप ऐसे अरेंज करना, ठीक है, ध्यान से। और एम ए केमिस्ट्री की देख सकते हो प्रेफरेंस शीट आप ऐसे अरेंज करना गाइस, देख सकते हो। एम ए एनवायरमेंटल इन सब में एक ही एक सब्जेक्ट है। जोलॉजी में दो सब्जेक्ट हैं, हंसराज और डिपार्टमेंट ऑफ जोलॉजी, आप जो भी रखना चाहते हो ऊपर, वैसे मैंने ऐसे अरेंज किया हुआ है, देख लेना। फूड एंड न्यूट्रिशन में दो दो प्रेफरेंसेस है, देख सकते हो, इसको ऐसे अरेंज करना है, ठीक है। और जिसमें एक है उसको स्किप कर दे रहा हूँ गाइज, यहाँ पे देख सकते हो एम ए फिजिक्स में देख सकते हो मिरांडा हाउस और ये सारे ऐसे प्रेफरेंसेस अरेंज कर देना, ठीक है। एम ए जूलॉजी में देख सकते हो ऐसे प्रेफरेंस शीट अरेंज कर देना, ठीक है। एम ए कंप्यूटर साइंस और ये सब में M S M A M S C mathematics में देख सकते हो ऐसे प्रेफरेंस अरेंज कर देना आप, ठीक है।
ध्यान से। और इसमें आप देख सकते हो एम ए स्टैटिक्स में ऐसे प्रेफरेंस शीट अरेंज कर देना गाइज, ठीक है। आप इसमें लेडी श्री राम को टॉप पे रख सकते हो, हिंदू को नीचे रख सकते हो स्टैटिक्स में चाहो तो, because lady Shri Ram girls के लिए अच्छा होता है, बॉयज़ के लिए तो हिंदू ही है, बॉयज़ के लिए एक ही ऑप्शन हो जाता है, ठीक है। तो ये एम ए ऑपरेशनल रिसर्च में आप देख सकते हो ऐसे प्रेफरेंस शीट होगी आपकी, ठीक है। M A, M S C, M H, P H D वाली भी तो एक ही कॉलेज है, डॉक्टर बी आर अंबेडकर वाला, और बायोमेडिकल रिसर्च का। M, M S C bio में केमिस्ट्री में देख सकते हो एक ही है, इसमें बायोफिजिक्स में भी एक ही है, एम एस सी इलेक्ट्रॉनिक्स में भी एक है, माइक्रोवेव में भी एक ही है, एम एस सी जेनेटिक्स में भी एक ही है, एम एस सी इन्फॉर्मेटिक्स में भी एक ही है गाइस। इनमें जिनमें एक प्रेफरेंस है उसको स्किप मार दे रहा हूँ मैं। एम कॉम में देख सकते हो इतनी सारी प्रेफरेंसेस है, आपको ऐसे अरेंज करना है, ध्यान रखना। इसमें श्री राम कॉलेज ऑफ को टॉप में रखा है मैंने बिकॉज ये बहुत अच्छा है इसमें, ठीक है, ध्यान रखना ये चीज़, और ऐसे आपको अरेंज करना है। एल एल बी में देख सकते हो, एल एल बी में सी एल सी वन और सी एल सी टू, इनमें कुछ मॉर्निंग इवनिंग का सीन होता है। सी एल सी में गाइज मॉर्निंग में लगती है, सी एल सी टू में भी मॉर्निंग में, एल सी वन में इवनिंग में क्लासेस लगती है, तो ये ध्यान रखना, इसको मॉर्निंग इवनिंग के हिसाब से अरेंज कर लेना। एक बार गूगल सर्च मार के डबल सर्च, डबल कंफर्म कर लेना कि हाँ मैंने जो बताया कि सही बताया कि नहीं। क्या होता है कभी मिस आउट हो जाता है कुछ कुछ चीज़ें, तो ये ऐसे अरेंज कर लेना गाइस, ठीक है। एल एल एम में देख सकते हो, एम एड में, बी एड में देख सकते हो। उसके बाद बी एड की कुछ अलग ब्रांचेस भी हैं, ये चीज़ों में देख सकते हो। बी एड में ये तीन कॉलेजेस आते हैं, तो इनमें से ऐसे इसको अरेंज कर लेना, ठीक है। और उसके बाद म्यूज़िक में देख सकते हो, म्यूज़िक में आप ऐसे अरेंज कर सकते हो कॉलेजेस को, ठीक है। उसके बाद ये लास्ट है रेस्पिरेटरी थ्योरी पे। तो ये करने के बाद गाइज आप अपनी प्रेफरेंस को सबमिट कर देना, सेव प्रेफरेंस पे करके सबमिट कर देना। और यही कुछ था इस वीडियो में गाइज, सब्सक्राइब कर लेना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ पे पता चलने वाली है आपको, ठीक है। तो गाइज यही कुछ था इस वीडियो में। एक मेरा Telegram Group है, उसको भी ज्वाइन कर लो ताकि अब सारी अपडेट्स वहाँ पे आपको मिलती रहें और सारी अपडेट्स मैं देता रहूँ आपको। तो उसे भी कैसे ज्वाइन करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ।
ये गाइस हमारा Telegram Group है, इसके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। अगर आपको कोई भी क्वेरी आ रही है डीयू के किसी भी चीज़ के रिगार्डिंग, आप इसको ज्वाइन करिए। एंड अगर लिंक पे क्लिक करने के बाद Telegram Group लोड नहीं होता तो क्योंकि इंडिया में टेलीग्राम ब्लॉक है, आप क्लिक करेंगे लिंक पे तो शायद लोड ना हो, तो एक काम करिएगा, टेलीग्राम इंस्टॉल करिए एंड उसके सर्च बार में लिखिए हमारे ग्रुप का नाम Delhi University R E G N S O L. जो भी हमारी ग्रुप की पिक्चर लगी है आप टॉप पे देखेंगे, क्योंकि हमारा ग्रुप टॉप, टॉप में आ रहा है इस टाइम DELHI UNIVERSITY के, तो आप ज्वाइन करके क्वेरी पूछ सकते हैं अपनी वहाँ पे। अदर कोई क्वेरी होगी तो गाइस कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा। एंड अगर यहाँ तक आपको वीडियो ज़रा सी भी इन्फॉर्मेटिव लगी तो गाइस एक लाइक तो बनता है। एंड आपसे कोई नोटिफिकेशन मिस ना हो जाए या आपकी कोई इन्फॉर्मेशन मिस ना हो जाए तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि आपको हर नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.